जीवन का विकास सबसे पहले पानी में हुआ। पानी में सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म आए, कॉम्प्लेक्स जीवों में सबसे पहले पौधे ही थे जो पानी में आए। उसके बाद जीवन धीरे धीरे पानी से बाहर आया और ज़मीन पर बस गया और जैविक विकास हुआ, एवोल्यूशन हुआ। बंदरों के और हमारे पूर्वजों से हम तक विकास पहुंचा और आज हम खड़े हैं। फिर हमारे ही किसी पुरखे ने किसी पेड़ के साथ या किसी बीज के साथ कुछ एक्सपेरिमेंट किए होंगे। उस समय तो एक्सपेरिमेंट का मतलब पता भी नहीं होगा, लेकिन वो जो उन्होंने किया वो एक्सपेरिमेंट ही होंगे। और खेती की शुरुआत हुई। पहले हम लोग शिकार से अपना सर्वाइवल सुनिश्चित करते थे, उसके बाद खेती ने हमारी दशा, दिशा और दशा को हमेशा के लिए बदल दिया। लेकिन अब हम दोबारा पानी की तरफ लौट रहे हैं और हम लोग इस वक्त एक Hydroponic farm में खड़े हैं जहाँ पर मिट्टी में खेती नहीं होती है बल्कि पानी में खेती होती है। हम ज़िला संभल
जिला संभल के ओनली हाइड्रोपोनिक्स फार्म पर हैं।
ओनली Hydroponic farm है।
इस फार्म पे हैं जी।
पहले तो ये बताइए कि हाइड्रोपोनिक का मतलब क्या होता है?
हाइड्रोपोनिक का मतलब है हाइड्रो इज़ मतलब पानी और पोनिक्स इसमें मतलब आपने खेती करी वो किया मतलब हाइड्रो पानी में खेती करने का मतलब हाइड्रोपोनिक्स हो गया।
हम्म। हाँ। हम्म।
जिस तरह
पॉनिक, हाइड्रोपोनिक ग्रीक टर्म है एक, हाइड्रो मतलब वाटर और पॉनिक मतलब श्रम करना, लेबर।
जी वो बिल्कुल।
तो पानी में जो भी श्रम किया जा रहा है,
श्रम कर रहे हैं वो हाइड्रोपोनिक है। जी।
ये आ, प्रखर है।
मेरा नाम प्रखर वार्ष्णेय और
प्रखर आपने आपने ही शुरू किया है ये।
जी मैंने और मेरे कजिन ब्रदर ने शुरू किया है चंदन ने।
हम्म।
हम लोग कहते हैं चंदन कहते हैं आईटी में था यूएस में और वहाँ से उनका कुछ अपना वो था।
हम्म।
जब उनके फादर को कैंसर डायग्नोस हुआ तब उनको लगा कि मुझको पेस्टिसाइड फ्री फूड अपने यहाँ लाना है। तब हम दोनों मिलके इसको स्टार्ट किया कि जहाँ जहाँ हम पेस्टिसाइड फ्री फूड आपका कर रहे हैं, ये बिल्कुल पेस्ट फ्री फूड है हाइड्रोपोनिक।
ज़रा ये पेस्टिसाइड और कैंसर का ज़रा रिश्ता समझाइए।
अब इसका मैं अपने ही घर का एग्जांपल ले लेता हूँ। मेरे अंकल चंदन जी के फादर, उनको कैंसर डायग्नोस हुआ था और जबकि वो ना ही कोई टबैको यूज करते थे ना कभी उन्होंने अल्कोहल यूज किया। पेस्टिसाइड जो ये लोग लगा देते हैं जिससे क्रॉप की ग्रोथ बढ़ जाती है बहुत ज़्यादा या कहीं कीड़ा लग गया, एक तरह से पॉइजन है पेस्टिसाइड मेरे अकॉर्डिंगली। उसको जब यूज करते हैं लोग और जब आप उसको कंज्यूम कर रहे हैं तो एक तरह से पॉइजन को आप कंज्यूम कर रहे हैं अपने फूड के साथ, तो उससे वहाँ पर जा कहीं ना कहीं आपको वो कैंसर डाय हो जाना है अगर आप पूरा पेस्ट फूड यूज कर रहे हैं तो। तो वही है, इसको पेस्ट फ्री फूड आपको करना है तो इसी का शुरू किया हमने हाइड्रोपोनिक्स की वजह से।
तो ये जानकारी कहाँ से मिली कि पेस्ट फूड कंज्यूम करने से कैंसर हो सकता है? मतलब ये दावा पक्का है?
ये दावा पक्का है। ये राजीव गांधी कैंसर इंस्टीट्यूट से जब ये पता लगाया कि इनको कैंसर किस वजह से हुआ, तब ये बताया गया कि इसमें पेस्टिसाइड का काफ़ी रोल रहा है कि आपने पेस्ट फूड काफ़ी कंज्यूम किया है।
ये एक संभावित कारण हो सकता है।
ये एक संभावित कारण है।
चलिए, तो फिर आपने एक आ, ऐसी खेती करने का फैसला लिया जिसमें आपने और आपके भाई ने क्या नाम है भाई का?
भाई ने चंदन वार्स ने।
चंदन चंदन मैं भूल चुका था। तो जिसमें पेस्टिसाइड्स और इन सब चीज़ों का इस्तेमाल ना हो। आपने इससे पहले कभी खेती ट्राई की है या आपकी फैमिली में किसी ने किया है?
नहीं, ये सबसे पहला एक्सपेरिमेंट मेरा ही है, जिसको ये इस 14,500 प्लांट्स का सेटअप मैंने स्टार्ट किया। अब इसको एक्सपेंड कर रहा हूँ। 14,500 इसका पूरा हाइड्रोपोनिक्स, इसका पहले मैंने कोर्स किया, कोर्स करने के बाद फिर इसको स्टार्ट किया। बाकी एग्रोनॉमिस्ट की रेगुलर गाइडेंस में ये काम हो रहा है।
एग्रोनॉमिस्ट, खेती किसानी के विशेषज्ञ। हाँ, तो आपने जब ये काम चालू किया तो इसके लिए आप तब उससे पहले क्या कर रहे थे आप और आपके भाई, और इसके लिए कैपिटल कहाँ से आई, क्या कोई सरकारी मदद मिली वगैरह, वो शुरुआती जर्नी के बारे में बताइए। एक तो आइडिया आया कि हम ये करेंगे, फिर उस आइडिया को इस रियलिटी में कैसे तब्दील किया?
पहले मैं अपने भाई के बारे में बता दूं। मेरे भाई साहब कहते हैं यूएस में सात साल यूएस में रहे हैं, सात साल यूएस के अमेजोन कंपनी के सीनियर मैनेजमेंट में पोस्टेड थे। फिर जब कैंसर डायग्नोज हुआ वो इंडिया रिटर्न हो गए, अपने फादर की हेल्थ को लेकर ज़्यादा कॉन्शियस हो गए। फिर उन्होंने इसी ईयर मई में जॉब छोड़ दी। After getting promotion from Amazon he give resignation to M then he started this hydroponic farm. हम दोनों ने मिलकर Hydroponic farm को स्टार्ट किया है ये। और मैं इससे पहले पेट्रोल पंप चलाता था और मेरे फादर का कहते हैं ज्वेलरी का बिजनेस है। और बाकी
तो वहाँ से घर से आपको आर्थिक मदद मिल गई इसके लिए। कितना कितनी लागत आती है इसमें?
इसमें लगभग लगभग 50 से 60 लाख रुपए इस Hydroponic farm में लागत आ गई इन टोटल लगा के। इसमें सोलर, ये पूरा प्लांट सोलर से वो है संचालित, पूरा सोलर से संचालित है।
सोलर से संचालित। पैनल्स कहाँ पे लगे हुए हैं?
पैनल्स इसके बैक साइड में पूरे में पैनल्स लगे हुए हैं जी।
अच्छा अच्छा, ये बताइए, जैसे पेस्टिसाइड फ्री फूड या ऑर्गेनिक फूड जैसे कह सकते हैं, वो करने का अपना आ, आपने फैसला लिया, तो वो बिना मिट्टी के ही क्यों, मतलब मिट्टी को क्यों हटा दिया इक्वेशन से?
उसमें ग्रोथ जितनी अच्छी इसमें वाटर में आ जाती है, जिसमें हमने इसको रिसर्च पहले ही हो रखी है कि एक प्लांट को किस लेवल पे क्या क्या न्यूट्रिएंट्स चाहिए और सॉइल में वो न्यूट्रिएंट्स कितनी मात्रा में है उसको नहीं पता। हम वाटर में वो न्यूट्रिएंट्स आपका डाला और उसको प्लांट को फीड कराया वाटर के थ्रू, तो उससे सॉइल इसमें प्लांट में ग्रोथ अच्छी आई और कहते हैं क्वालिटी जो आई वो बहुत बेस्ट क्वालिटी है अभी तक की। जो हाइड्रोपोनिक्स में क्वालिटी आती है वो बहुत बेस्ट क्वालिटी आती है।
क्वालिटी बढ़िया आती है, न्यूट्रिएंट्स को कंट्रोल कर सकते हैं पानी में, मिट्टी में क्यों नहीं कर सकते?
कंट्रोल पानी में
सॉइल टेस्टिंग वगैरह भी तो होती है ना जैसे।
सॉइल टेस्टिंग होती है, लेकिन मिट्टी में उतनी अच्छे से आप कंट्रोल नहीं कर पाते। मिट्टी में आपका एरिया बहुत बड़ा है, आपको जहाँ आपने वो लगाया है प्लांट, उसके एरिया में पूरे में सब में इतना अच्छे से कंट्रोल नहीं हो पाएगा, रूट्स पे नहीं पहुंच पाएगा इतना न्यूट्रिएंट जितना इसमें पहुंचता है। मैं आपको दिखाऊँ, अब ये इसकी रूट्स हैं पूरी, ये वाटर में फ्लो हो रहा, वाटर में है, भीगी हुई है, न्यूट्रिएंट्स वाटर में फ्लो हुआ है और ये रूट्स के थ्रू पूरा प्लांट रेडी हो रहा है। ये पूरा कैपरा प्लांट्स है लेट्यूस का, और ये बहुत अच्छे से ग्रोथ हो रहा है इसका। इतना आप उसमें नहीं कर सकते सॉइल में, ये टेस्टेड है सॉइल में, इस इतनी अच्छी ग्रोथ आई ही नहीं है जितनी ग्रोथ इसमें आई है और जो क्वालिटी इसमें आई है। आप ग्रीन देख रहे हैं कितना ग्रीन आया है ये, कोई भी इस पर ना ही पेस्ट लगा हुआ है और ना कुछ है, पूरा पेस्ट फ्री और एकदम क्लीन प्लांट आपका आया है। और इसमें जो सीड्स यूज करते हैं वो नॉन जीएमओ सीड्स हैं जो नेदरलैंड से इम्पोर्ट होते हैं।
जीएमओ क्या होता है? जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है ना, जो बेसिकली लैब में जैसे आपने देखा होगा कुछ टमाटर की नस्लें जल्दी सड़ जाती हैं और कुछ टमाटर की नस्लें नहीं सड़ती हैं।
और ऑर्गेनिज्म वो नहीं है ये सीड,
तो उसमें होता क्या है, जो जीन्स होते हैं, जो जीवन का आधार है डीएनए, आपने सुना होगा, उनमें लैब में कुछ चेंजेस कर दिए जाते हैं सो that उनकी जो प्रॉपर्टी है सड़ने की, जल्दी सड़ने की, वो सब ना हो। तो जेनेटिकली मॉडिफाई करना किसी चीज़ को अपनी सहूलियत के हिसाब से। तो आप कह रहे हैं कि नॉन जीएमओ मतलब जीएमओ वाले नहीं होते हैं।
नॉन जीएमओ सीड्स नहीं है ये।
जीएमओ को लेकर भी एक बड़ी डिबेट है कि ये यूज़ करने चाहिए कि नहीं करने चाहिए, उनके अपने फ़ायदे और नुकसान गिनाए जाते हैं। तो नॉन जीएमओ सीड्स क्यों?
नॉन जीएमओ जो इसका ओरिज ओरिजिन है लेट्यूस का, हम उसी पे ग्रो कर रहे हैं। जो उसमें क्वालिटी हो या फिर आप कह सकते हो न्यूट्रिएंट वैल्यू, मतलब कुछ भी सही जो उसका वो न्यूट्रिएंट वैल्यू निकल के आती है वो नॉन जीएमओ सीड्स में ज़्यादा अच्छी आती है in comparison to GMO seeds. तो इस वजह से नॉन जीएमओ सीड्स हेल्थ के लिए ज़्यादा अच्छा है।
अच्छा।
जो प्लांट नॉन जीएमओ सीड्स से तैयार होगा वो उसकी अपेक्षा जीएमओ सीड्स की अपेक्षा काफ़ी अच्छा होगा।
अच्छा, आप ये सब जो चीज़ें बता रहे हैं, आपको ठीक ठाक टेक्निकल नॉलेज भी है, आपने क्या इससे पहले पढ़ाई की है, किस चीज़ की आपने पढ़ाई की है और फिर आप आपको हाइड्रोपोनिक्स के बारे में इतना सब कैसे पता चला?
जी। हाइड्रोपोनिक्स का मैंने एक ऑनलाइन कोर्स किया था, छः महीने का मेरा कोर्स था, जो इजराइल की एक इंस्टीट्यूट है वो कराता है। ये मेनली टेक्नोलॉजी इजराइल की ही है हाइड्रोपोनिक्स। वो उन्होंने कोर्स कराया, तब मैंने जब पहले डिसाइड हो गया कि हाइड्रोपोनिक्स करना है, फिर मैंने कहा इसमें एक्सपर्टीज ली जाए पहले।
अगर किसी को करना हो वो कोर्स तो कहाँ कैसे ढूंढेंगे वो?
इजराइल ऑनलाइन वेबसाइट पे आप सर्च कर सकते हो। अब तो इंडिया में बहुत लोग हाइड्रोपोनिक्स कोर्स करा रहे हैं।
अच्छा।
अब तो आप नॉर्मल इंडिया में हाइड्रोपोनिक्स के कोर्स कर सकते हो ऑनलाइन। आप नॉर्मली गूगल पर सर्च करो, एक वो है आपके आ, क्या नाम है उनका, महाराष्ट्र की कंप वो है हाइड्रोपोनिक्स की, वो कोर्स कराते हैं आपको ऑनलाइन पूरा।
अच्छा, तो आपका ना कोई फैमिली बैकग्राउंड था, ना ही आपकी पढ़ाई कुछ इस प्रकार की थी, ग्रेजुएशन और मास्टर्स, आपने बी कॉम और एम कॉम किया है, है ना? तो ये नहीं था, लेकिन आपने एक अलग से कोर्स किया और हाइड्रोपोनिक्स अपने भाई के साथ मिलकर स्टार्ट किया। तो आपके भाई क्या काम देखते हैं वहाँ पे, कैसा क्या, मतलब क्या क्या हिस्से हैं इस काम के? एक तो आप यहाँ पे प्रोडक्शन कर रहे हैं, प्लांट्स बढ़ा रहे हैं, इन सब चीज़ों का, और आपके भाई क्या काम देख रहे हैं, क्या एंगल है, मतलब क्या क्या चीज़ें होती हैं इस काम में?
जी। मेरे भाई की कॉर्पोरेट नॉलेज ज़्यादा है तो वो कॉर्पोरेट का सारा काम देख रहे हैं। आपका मार्केटिंग किस तरीके से करनी है, आपका वो सेल्स किस तरीके से होगी, सेल्स का क्या डिलीवरी चैनल्स रहेंगे हमारे। अभी अमेज़न पर भी लॉन्च होने जा रहे हैं, एक अमेज़न भी डिलीवरी चैनल स्टार्ट हो रहा है।
हम्म।
तो इसी तरीके से डिलीवरी चैनल्स किस तरीके से इसको मार्केटिंग करनी है, वो सब काम उनका देखना है। मेरा काम प्रोडक्शन है, उनका काम मार्केटिंग है। ये दोनों चीज़ें मिल के ही तभी काम चल रहा है।
हम्म। अच्छा।
और अपना जो कॉन्सेप्ट है वो फार्म टू होम वाला कॉन्सेप्ट है। आपने ऑर्डर किया ओनली हाइड्रोपोनिक्स पे, हमारे पास ऑर्डर आएगा, ऑर्डर आते ही नेक्स्ट डे अर्ली मॉर्निंग में हार्वेस्टिंग होती है। हार्वेस्ट होके वो गाड़ी में लोड होके और नोएडा चला गया। नोएडा डिलीवरी पार्टनर्स के थ्रू नेक्स्ट डे डिलीवर हो गया। नेक्स्ट डे डिलीवरी का कॉन्सेप्ट है अपना।
क्या यहाँ लोकल मंडी वगैरह में नहीं बिक सकती क्या ये सारी चीज़ें?
नहीं बिक सकती हैं, लेकिन यहाँ हाइड्रोपोनिक्स का इतना ज़्यादा नहीं है, तो इसलिए ये आईटी, जहाँ आईटी सिटीज़ हैं वहाँ ज़्यादा है। गुड़गांव में सबसे ज़्यादा हाइड्रोपोनिक्स की डिमांड है, तो वहाँ ज़्यादा बिकती हैं। बेचने को आप बेच सकते हैं होटल्स में और उसमें, लेकिन जो हाइड्रोपोनिक्स वाला कॉन्सेप्ट लोगों को नॉर्मल और हाइड्रोपोनिक्स को समझाना पड़ेगा तब जाके होगा।
तो आपके जो कस्टमर्स हैं वो मेट्रो शहरों में बसते हैं।
मेट्रो शहरों में बसते हैं।
अभी कहाँ कहाँ पे हम लोग देख रहे हैं डिलीवरी का?
अभी डिलीवरी अपनी पूरे एनसीआर में है, गुड़गांव, फरीदाबाद, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, गाजियाबाद, दिल्ली, पूरा एनसीआर पूरा कवर कर रखा है इस समय डिलीवरी।
एनसीआर कवर कर लिया है।
जी जी।
अच्छा। यार ये सब इतनी सारी चीज़ें लगी हैं इस पूरे फार्म में। हम Polyhouse गए थे एक तो वहाँ भी लगभग ऐसा ही स्ट्रक्चर था लेकिन इस तरह की वहाँ पे मिट्टी में लगी हुई थी चीज़ें।
जी। जी जी। हमारा जो ये जी, ये हमारा पेस्ट कंट्रोल है।
तो ये सब समझाइए यार ये सब क्या क्या है?
हमारे पास कोई स्प्रे वगैरह पेस्ट कंट्रोल करते नहीं। जो भी अगर कोई कीड़ा आ गया, ये पीले रंग का गत्ता है, इस पर गम लगा हुआ है, जब ये अट्रैक्ट करता है अपने तरफ कोई इंसेक्ट आ गया तो, और जब इंसेक्ट इस पर आ गया तो वो चिपक जाता है, फिर वो कहीं घूमता नहीं।
ये पीले रंग का जो गत्ता दिख रहा है। हम्म।
ये देख रहे हैं ये इंसेक्ट आए हैं, अब इसको हटा दिया जाएगा, नए ये लगा दिए जाएंगे गम पेपर। ये हमारा मेन इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, कुछ इंसेक्टिसाइड यही है। इसके अलावा हम और कैसे भी कंट्रोल नहीं कर सकते। बाकी मेनली तो हमारा जो वो है अपना हाइजीन, उसी के थ्रू हमारे यहाँ कभी पेस्ट लगता नहीं है।
अच्छा। हाँ जैसे हम लोग अभी अंदर आए तो इनने कहा कि यहाँ पे तो आप सावधानी या सावधानी जो भी रखें कोविड हो ना हो यहाँ पे मास्क और ग्लव पहन के आना ही होगा।
अभी हमारे ग्लव पहन के आना ही होगा, बिना ग्लव और इसके अंदर आप एंटर नहीं होंगे, क्योंकि क्या पता किस कब हाथ से कुछ आ जाए या कहीं आपके उससे कुछ आ जाए, मुंह से कुछ इसमें पहुंच जाए, तो वो हाइजीन भी हमें मेंटेन रखना है। उसको पूरा तैयार करते हुए इसको बढ़ रहे हैं आगे।
और क्या चीज़ें हैं? क्या क्या है क्या क्या है ये सब चीज़ें बताइए थोड़ा समझाइए चलिए एक टूर लेते हैं।
आ जाओ उधर, उधर आ जाते हैं।
हम्म। ये पौधे क्या ये ख़राब होने लगे हैं?
हाँ, ये अपनी पूरी साइकिल कंप्लीट कर चुके हैं, साइकिल कंप्लीट कर चुके हैं।
ये अपनी पूरी साइकिल कंप्लीट कर चुके हैं।
ये अपना ये है ओक लीफ, ये वेराइटी है लेट्यूस की, ओक लीफ की वेराइटी है ओक लीफ।
हाँ। लेट्यूस की वैरायटी हो। लेट्यूस ये है ये हरा वाला है।
ये भी लेट्यूस, ये लेट्यूस की कैपरा वेराइटी है, ये वो वाली लोकांतो, हाँ जी।
ये वो सबवे में डालते हैं ये वाली घास फूस वो ही है। हाँ।
ये नॉर्मली हमारा जो है सैलेड का मतलब सैलेड भी इसको पार्ट्स कर दिए, सब मिक्स करके सैलेड बॉक्स भी तैयार करते हैं हम।
अच्छा।
और सीधे सैलेड बॉक्स का सब्सक्रिप्शन एक वो रखा है कि आपके यहाँ डेली सब सैलेड बॉक्स पहुँचेगा शाम को एनसीआर में।
एनसीआर।
हमारे यहाँ बहुत कस्टमर्स ऐसे हैं,
तो एनसीआर में अपना कोई गोडाउन वगैरह है, कहाँ पे रखते हैं सब सामान जाता है लोड होके तो?
वहाँ अपना पूरा ऑफिस बना हुआ है, वहाँ पर जाके ये स्टोर हो जाता है। मतलब मेन तो वही है, सेम डे गया और सेम डे डिलीवर हो गया, तो ज़्यादा स्टोरेज की हमें रिक्वायरमेंट रहती नहीं।
हम्म।
स्टोर हमें कहीं फ्रिज वगैरह में करना ही नहीं है, हमें तो सीधे फार्म से हार्वेस्ट करना है और इनिशियल कस्टमर के मतलब लास्ट कस्टमर के पास हमको पहुंचा देना है। बीच में कोई मीडियम ही रही नहीं रखना जहां हमारा कुछ स्टोर हो, सीधे फार्म टू होम वाला कॉन्सेप्ट है।
अच्छा, फार्म टू होम, बीच में कोई स्टोर वगैरह नहीं होगा।
फार्म टू कुछ नहीं।
क्यों, क्या रख स्टोर करने में समस्या आती है या कुछ क्या हो जाएगा उसमें?
हाँ, क्वालिटी थोड़ा उसमें डाउन होगी होगी इसमें। बाकी डायरेक्ट अभी ये है टोमेटो, चेरी टोमेटो के प्लांट्स लगे हुए हैं ये ये चेरी टोमेटो कुछ टाइम बाद रेडी हो जाएंगे।
हम्म।
ये ओरिगेनो है, आपको नीचे दिखाऊँ, ओरिगेनो जो पिज़्ज़ा में डालते हैं, इसी ये ये ओरिगेनो, इसको सुखाया जाएगा, फिर इसका वो मसाला बनाया जाएगा।
ऑरिगेनो वो जो पिज्जा में डालते हैं, कहाँ पे है? हाँ।
ओरिगेनो, ये सब ओरिगेनो है, ये कोकोपीट में रेडी हो रहा है।
अच्छा, ये सब तो बहुत ही इंग्लिश से पेड़ पौधे लगे हुए हैं, मतलब इसकी कोई खास वजह गेहूं धान वगैरह क्यों नहीं दिख रही हम लोग को यहाँ पे?
गेहूं धान में इसका कोई वो आउटपुट इतना निकलेगा नहीं जितना इन एग्जोटिक क्रॉप्स में निकल आता है इसका आउटपुट।
हम्म।
मेन चीज़ एग्जोटिक क्रॉप्स, तो उसमें ज़्यादा आउटपुट आता है और गेहूं को आप इसमें कर भी नहीं सकते एनएफटी चैनल्स में।
एग्जॉटिक क्रॉप। हाँ।
इसके लिए फिर दूसरा मीडियम स्टार एनएफटी पाइप को बोलते हैं nutrient filled technique.
एनएफटी क्या होता है? Nutrient filled technique.
Technique ये है हाइड्रोपोनिक्स की एक वैरायटी है।
अच्छा अच्छा।
हाइड्रोपोनिक्स की काफ़ी वैरायटीज हैं इसमें।
हम्म।
हाइड्रोपोनिक्स में आपका एनएफटी आता है, डीएफटी आता है और डच बकेट आता है, जिसमें बकेट में बकेट में पूरा भर दिया आपने पूरी एक बकेट, उसमें फ्री फ्लो वाटर आपका चल रहा है और फ्री फ्लो वाटर चलने से वो रूट्स ग्रो हो रही हैं।
हाँ। हाँ।
जहाँ रूट्स बढ़ी चाहिए, अभी इसमें हम रूट्स ज़्यादा बड़ी नहीं कर सकते एनएफटी, क्योंकि इसका साइज लिमिटेड है पाइप का।
हम्म।
तो जो बड़े क्रॉप्स हैं उसको हमें कोकोपीट में या डच बकेट में जाना पड़ता है। मेनली कोकोपीट में अच्छा हो जाता है, कोकोपीट में कोई अपना वो नहीं होता प्री न्यूट्रिएंट वगैरह उसमें। वो भी एक कोकोपीट हमारा मीडियम है जहाँ हम सॉइल को उसको रोक रहे हैं, उसको इसकी रूट्स को रोक रहे हैं प्लांट्स की।
और यही सब जो एग्जॉटिक क्रॉप्स आपने लगाई, यही खेती कोई घर में करना चाहे या मतलब नॉर्मल अपने खेत में करना चाहे तो
कर सकता है, लेकिन वो आउटपुट नहीं निकलेगा जो इसमें आउटपुट हाइड्रोपोनिक्स में निकल आता है। बाकी होती थी हाइड्रोपोनिक्स, अभी नया कॉन्सेप्ट है, उससे पहले खेतों में ही होती थी नॉर्मल मिट्टी में, लेकिन वो क्वालिटी कह लो, वो आउटपुट कह लो, यील्ड कह लो, कुछ नहीं निकल पाएगा जितना अच्छा इसमें आ जाता है हाइड्रोपोनिक्स में। तो इस वजह से इसमें ज़्यादा बेटर है करने को, आप सॉइल में भी कर सकते हो।
करने को सॉइल में भी कर
ये कर सकते हैं, कोई इतना वो नहीं है।
लेकिन मौसम का कुछ और वेदर का फ़र्क पड़ता है।
हाँ, ये सब विंटर क्रॉप्स हैं,
अच्छा, सर्दी में होने वाली है।
सर्दी में होने वाली हैं।
और अभी तो देखिए कितनी धूप निकली हुई है।
धूप निकली हुई है, इसमें 28 डिग्री टेम्परेचर मेंटेन हो रहा है। आज गर्मी ज़्यादा है तो थोड़ा टाइम लेगा 28 डिग्री को।
अच्छा।
28 डिग्री हमारा एम्बिएंट टेम्परेचर है, इसको विंटर क्रॉप्स को 28 से नीचे ही ले जाना है हमें, टेम्परेचर ऊपर नहीं जाएगा।
हाँ। तो कैसे मेंटेन करते हैं, क्या क्या अलग अलग हिस्से हैं इस पूरे मैकेनिज्म के, ज़रा ये समझाइए।
इसके इसका पूरा मैकेनिज्म ये है, ये पूरा फैन पैड लगा पैड लगा हुआ है, जालीदार काला काला, इसमें पानी फ्लो हो रहा है रेगुलर, और इधर से पानी फ्लो हो रहा है, उधर से पंखे के थ्रू से वो निकल रहा है हवा, तो इसमें अंदर से ठंडी हवा होके गुजर रही है।
ये जो जालीदार, ये काला काला। अच्छा। हाँ। पंखे से क्या गुजर रहा है? पानी यहाँ से बाहर।
पानी यहाँ से पानी यहाँ से बह रहा है, इसके थ्रू हवा भी आ रही है बाहर से, तो ठंडी हवा आएगी।
हाँ। हवा भी आ रही है।
जब पानी के थ्रू हवा जाएगी तो ठंडी हो जाएगी हवा।
हाँ। हाँ, कूलर तो इसी पे काम करता है।
कूलर, ये आप एक तरह से कूलर के अंदर हैं, बड़ा सा कूलर बना दिया है हमने और उसके अंदर हम खड़े हुए हैं।
अच्छा।
आगे पंखे लगे हुए हैं, पीछे पेड़ लगा हुआ है और उसी को वो कूलर के आप अंदर बैठे हुए कूलर की, और आगे पंखे हो गए।
अच्छा, तो ये खस हो गई कूलर की, और वो आगे वो पंखा हो गया, वहां से वहां बाहर बड़ी ठंडी हवा भी आ रही थी वैसे आपको बता दें तो।
हाँ
और हम लोग वो मछलियां हैं जो कूलर के अंदर तैरती रहती हैं, हैं?
हाँ हाँ वही वही।
चलिए और क्या क्या है? ये एक जाली बताई आपने, पानी, पंखे हो गए, हैं?
ओ ये अपने फॉगर आ गए, ये ह्यूमिडिटी कंट्रोल करती हैं। जब इसमें ह्यूमिडिटी कम हो जाती है, हमें 55% ह्यूमिडिटी चाहिए ही चाहिए।
क्या ये जो छोटे छोटे गुच्छे लटके हुए हैं?
ये गुच्छे लटके हुए हैं, ये आपका फॉगर चालू करते हैं।
हाँ।
ह्यूमिडिटी ऑन करो, उमस बढ़ाते हैं।
उमस बढ़ाते हैं माहौल।
प्लांट्स को 55% ह्यूमिडिटी चाहिए ग्रो करने को परसेंट, तो वो सब ऑटोमेटिकली अभी ह्यूमिडिटी 55 डिग्री है तो ये बंद है।
55% ह्यूमिडिटी।
बाकी जब 55 से कम हो जाएगी तो ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाते हैं।
हाँ।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर सब कुछ चल रहा है ये फार्म।
ऑटो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगा हुआ है।
ये पूरा उधर कहते हैं एंटी रूम में लगा रखा है हमने, वह उस तरफ लगा हुआ है पूरा पैनल,
कहाँ है इसके प्रोसेसर सिस्टम वगैरह कहाँ पे? वो हरे पर्दे के उस तरफ। तो इसमें सेंसर वगैरह लगे होंगे जो ह्यूमिडिटी टेम्परेचर सब देखते होंगे।
पूरा सब सेंसर लगे हुए हैं उसमें। अब जब ये ह्यूमिडिटी चलेगी तो ये सारे फैन बंद हो जाएंगे ह्यूमिडिटी कंट्रोल करने को।
और ये बंद क्यों कर दिए?
ये जब ह्यूमिडिटी कंट्रोल फैन बंद होके ही होते हैं, अपने आप हुआ है।
ये अपने आप हुआ या किसी ने किया है वहां पे?
मतलब ये अभी तो लड़का गया है मैनुअली करने दिखाने को कि किस तरीके से ह्यूमिडिटी चलती है मैनुअली।
हाँ दिखाइए।
अब आप देखेंगे, हाँ वो पानी निकल रहा है बहुत स्प्रे फॉगर में, वो देखिए आप उधर सब अभी सब में ये फॉगर में पानी चालू हो जाएगा।
अच्छा, वो धुआं सा तो निकल रहा है कुछ। हाँ
अब इसमें पूरे में बहुत हल्की सी बरसात सी हो गई एक तरह से, और ह्यूमिडिटी गर्मी है और बरसात हो गई, ह्यूमिडिटी अपने आप हो जाएगी।
हाँ हाँ। कैमरे में आ गया क्या Jerry जी? ये जो बरसात हो रही है नहीं दिख रहा है? ये देखो, ये दिख तो रहा है।
ये इधर ये, ये पूरा बरसात हो रही है
हाँ।
इधर ऊपर ऊपर
उधर से हो रही है वो जो लगा है, दिख तो रहा है आंखों से, अब पता नहीं कैमरा कितना कैद पड़ कर पाएगा।
हाँ। हाँ। जी।
ठीक है भैया बंद कर दो, बहुत उमस है अभी।
पंखा चालू कर दूँ।
हाँ।
ये अपना बॉकचॉय आ जाता है, इसकी बॉकचॉय की यहाँ सीडलिंग हो रखी है।
बॉकचॉय, इसको बॉकचॉय बोलते हैं।
बॉकचॉय, इसको बॉकचॉय बोलते हैं।
यार तुमने इतने सारे नाम एक तो कहाँ से सीख लिए हैं, <laughs> धीरे धीरे पता चल गए होंगे।
<laughs>
तो ये ये बताओ यार तुमको ये किसने बताया कि क्या क्या उगाना है, किस किस चीज़ की कितनी डिमांड है, ये सब कहाँ से पता चला?
ये वो स्टार्टिंग में ये देखा कि क्या क्या हाइड्रोपोनिक्स में हो सकता है अच्छे से एग्जोटिक क्रॉप्स में, फिर उसके हिसाब से हमने एक शुरुआत में एक्सपेरिमेंट को सब लगा दिया।
हम्म हम्म।
फिर देखा मार्केट डिमांड किसकी ज़्यादा है और किसकी कम है, उसके अकॉर्डिंगली फिर हमने सीडलिंग का शेड्यूल तैयार किया कि इतनी मतलब 400 प्लांट हमें बॉकचॉय के डेली प्लांट करने हैं, 600 प्लांट लेट्यूस के, मतलब जो मार्केट डिमांड निकल के आई उसके अकॉर्डिंगली फिर सीडलिंग स्टार्ट कर दी।
ये सब भाई साहब बताते होंगे आपके कि कि, किस चीज़ की कितनी डिमांड है।
कितनी डिमांड है वो पूरा कहते हैं, सिस्टम ऑटोमेटिकली तैयार होता है कि किस चीज़ की इस हफ्ते कितनी डिमांड आई, मंथली कितनी डिमांड आई, उसके अकॉर्डिंगली हम चलते हैं। थोड़ा प्लस माइनस तो वो चलता ही रहता है कि इस हफ्ते इसकी डिमांड ज़्यादा आ गई, उस हफ्ते उसकी डिमांड ज़्यादा आ गई,
अच्छा तो यार एक बात बताओ, चलते रहते हैं थोड़ा सा।
तो ये सब चलता है।
शुरुआत में जब तुमने लगाया होगा, ये सारा सिस्टम आया होगा, ये सब कहीं बाहर से आया है, यहाँ से निकलने का रास्ता है?
हाँ निकल जाएंगे इधर को। इसको स्विस चार्ड, ये स्विस चार्ड है आपका, Swiss chard, Swiss chard
धीरे धीरे पास क्या है? Swiss chard.
ये एक तरह से कह सकते हैं पालक की वैरायटी है, पालक की इंग्लिश वैरायटी है स्विस से।
हाँ। यार इन सब चीज़ों से बनता क्या है?
ये सब सैलेड, सैलेड, सैलेड।
सैलेड।
ये केल है आपका, इसको डायनो केल बोलते हैं हम, डायनो केल।
हम्म। डायनोकेल। ये इतने सारे अलग अलग पत्तियां तो हम पहली बार देख रहे हैं।
ये आपका करली केल आ जाता है, करली केल, ये <laughs>
करली केल याद कर लीजिए, यूपीएससी में आएगा ये सब। हाँ चलिए इनको यहीं रख देते हैं।
ये सब चीज़ है जी।
ये बताइए सबसे पहली बार क्या लगाया था आपने?
सबसे पहली बार लगाया था लेट्यूस।
लेट्यूस, हाँ।
लेट्यूस में चार वैरायटी लगाई थी, बटरहेड, रोमेन और लोकार्नो और आपका लोलो रोसो।
हम्म। लोलो रोसो।
लोलो रोसो, ये चार वैरायटी इसकी लगाई थी।
अच्छा।
केल लगाया था और आपका ये लगाया था बेसिल, इटालियन बेसिल लगाई थी।
हम्म। क्या रहा उनका परफॉर्मेंस? गड़बड़, कुछ दिक्कतें वगैरह आई क्या, चुनौतियों का सामना? जैसे अभी तो बहुत हरा हरा लग रहा है सब मामला शुरू।
हाँ, शुरुआत में बहुत आया, हमने इसमें चेरी टमाटो लगाना चाहा एनएफटी में, लेकिन वो नहीं हो पाया। उसका रीज़न ये था क्योंकि चेरी टमाटो का जब प्लांट तैयार होता है तो उसकी रूट्स बहुत डेवलप हो जाती हैं और ये पाइप का साइज एक लिमिटेड है, तो इसमें वो रूट्स आ नहीं पाई और ब्लॉकेज शुरू कर दिया उन्होंने, तो वो वहाँ से फिर टमाटो शिफ्ट किया हमने। अब टमाटो जो नया हाइब्रिड Polyhouse बनाया है उसमें शिफ्ट होगा।
वो अभी चलते हैं उधर भी, कहते हैं देखते हैं, इसी तरह का बन रहा है, उसमें ये फैन पेड वाला सिस्टम नहीं है, वो वहीं चलते हैं।
दूसरा एक ऐसे इसी तरह का बन रहा है। अच्छा चलो चलते हैं, वहीं चलते हैं, चलते चलते कुछ बातचीत भी कर लेंगे।
जी जी जी, साथ में उसको पैनल को भी देख लेंगे, ऑटोमेटिक पैनल जो हमारा एंटी रूम में है।
हाँ, वो पैनल कैसे क्या टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी ये सब चीज़ें कंट्रोल करता है, वो भी देख लेंगे।
इससे कंट्रोल, हाँ जी जी
अच्छा यार एक बात बताइए, अब इसका आपने कुछ सोचा है कि कितना आपने लागत, पचास लाख की लागत लगी इसमें? हाँ, और और दूसरे मेंटेनेंस के खर्च आते होंगे, आपकी टीम है, टीम में कितने लोग हैं और जो?
जी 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 बिल्कुल आते हैं। टीम में कहते हैं आठ लोग तो नोएडा में हैं और बाकी छः लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं जिस जी
हम्म, छह लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं, तो इनकी सैलरी हो गई और लॉजिस्टिक्स का और खर्चा आता होगा, तो ये सब निकलेगा कैसे यार?
बिल्कुल बहुत वो ये सब अभी तो इनिशियल बिल्कुल बिल्कुल, इसको जब एक्सपेंड करते चल रहे हैं, मार्केट डिमांड आ रही है।
कोई सोचा है, प्लान क्या है इसका? हम्म
अभी जब लगाया तब मार्केट डिमांड बहुत ज़्यादा आई, फिर उसको एक्सपेंड किया हमने, तो वो ऑपरेशनल कॉस्ट तो अभी हमारी आ गए हैं उस पॉइंट पे जहां ऑपरेशनल कॉस्ट हमारी निकल रही है।
हम्म
अब कहते हैं निकालनी है कैपिटल, ऑपरेशनल कॉस्ट निकलने लगी है।
ऑपरेशनल कॉस्ट निकलने लगी है
ये मार्च में स्टार्ट किया था और मार्च से अब सितंबर आया है, ऑपरेशन मार्च 2021 और सितंबर में हमारी ऑपरेशनल कॉस्ट निकल आई।
मार्च 2021।
बहुत अच्छी डिमांड आ रही है।
हाँ,
ये बेबी करली केल है, इसको अभी ट्रांसप्लांट किया गया है।
बेबी करली केल, तो धनिया जैसा लग रहा है।
हाँ हाँ ये करली केल जब बड़ा हो गया ये पूरा करली केल की तरह आएगा।
हैं? करली केल।
ये ये ये
तो ये सब इनकी ये बताइए, कुछ सब्जियों वब्जियों में डलती हैं ये सब चीज़ें या सिर्फ सैलेड ही है ये सब?
ये सैलेड भी है और इसको तो क्रिस्प करके तल के मतलब वो भी खाया जाता है।
हाँ,
इसको एयर फ्रायर में उसको फ्राई करके विदाउट उसके, और वो क्रिस्प हो जाता है बहुत अच्छे से, उसमें खाया जाता है। ये अपना ओसिस क्यूब है, इसमें सीड डाला जाता है और सैपलिंग तैयार होती है।
ये तो हाँ मिट्टी नहीं है, तुम तो कह रहे थे पानी में होता है, ये क्या है?
ये ओसिस क्यूब है जिसमें ये सीड्स को कुछ तो चाहिए ना रूट्स को ग्रो होने को, डायरेक्ट आप पानी में सीड नहीं डाल सकते।
हाँ, तो ये शुरुआती उसके लिए ये बेसिकली पालना है उसका है।
ये ये उसका पालना है, बिल्कुल सही कहा आपने।
क्या बोलते हैं उसको जो बच्चे शुरू में नहीं वो उससे वो गाड़ी होती है उससे चलते हैं, क्या बोलते हैं?
बॉक बॉकर बॉकर इस पेड़ का बॉकर है।
वॉकर, वॉकर है इस पेड़ का ये।
अब यहाँ से रूट्स निकलनी शुरू हो गई।
हम्म
जब रूट्स शुरू हो जाती हैं इसके बाहर निकलने, तब इसको ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है एनएफटी के अंदर।
हम्म, बहुत बच्चों जैसा एकदम ख्याल रखा जा रहा है इनका,
बहुत ज़्यादा बहुत केयर से चलना पड़ता है इसके साथ।
बाबू को धूप ना लग जाए, बाबू को ठंड ना लग जाए। हैं?
<laughs> ये
ये क्या है भैया, ये सब क्या रखा है यहाँ?
ये न्यूट्रिएंट्स हैं, ये अपना आरओ का पूरा वो है प्लांट,
इसमें आरओ का पानी जाता है।
इसमें आरओ का पानी जाता है प्योरली पूरा।
बड़े यार हाई फाई है तुम्हारे पौधे हैं।
<laughs> हमारे इसमें पूरा आरओ का पानी ये तैयार होता है, फिर ये अंडरग्राउंड टैंक में आरओ का पानी जाता है।
क्या क्या बताओ क्या सिस्टम है
ये अपना अंडर इसमें ये अंडरग्राउंड टैंक है अपना।
इस टंकी में? हाँ।
फिर इसमें प्लांट्स के अकॉर्डिंगली किस प्लांट्स को कितना न्यूट्रिएंट चाहिए वो मिक्स किया जाता है।
हम्म
फिर वो मिक्स करने के बाद वो पीपीएम में उसको मेजर किया कि इस प्लांट पार्ट पर मिलियन।
पार्ट्स पर मिलियन होता है, जैसे मिलीलीटर होता है, लीटर होता है, वैसे बहुत छोटे लेवल पे पार्ट्स पर मिलियन में आ, मात्रा को मेजर किया जाता है।
जी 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 वही उसको डाला, फिर इसमें ये वाटर फ्लो करा दिया पूरा। अभी आपको दिखाऊं मैं, ये स्टेज में
हाँ इस यहाँ आरओ वाला पानी रखा है।
जी
इस टंकी में फिर न्यूट्रिएंट्स मिलाए।
ये न्यूट्रिएंट्स के मिले हुए पानी है।
टैंक के टैंक भी ये क्या लिखा है?
टैंक है टैंक भी इसमें अलग न्यूट्रिएंट्स है, उसमें अलग न्यूट्रिएंट्स है। अगर इन दोनों को हम एक जगह रख देंगे ना, न्यूट्रिएंट्स ख़राब हो जाएगा, आपस में वो कर देगा।
हाँ।
इसको पानी में जाके ही मिलाना है।
तो ये शुद्ध न्यूट्रिएंट्स ही रखे हैं इसमें।
शुद्ध न्यूट्रिएंट्स रखे हुए हैं।
फिर ये क्या टंकी है ये वाली?
ये इसका ये हमारी पूरी एक्सपेरिमेंट टेबल है, जिसमें अभी कि किसको कितना भी हमें ज़्यादा जानकारी नहीं हो पाती कि किसको।
ये अच्छा। हाँ।
अभी ये स्ट्रॉबेरी लगाया हुआ है, ये स्ट्रॉबेरी का प्लांट है, अभी प्लांट किया है।
ये स्ट्रॉबेरी है? और ये कंकड़ से क्या डले हैं इसमें?
ये लेका वॉल्स हैं, ये इसको रोक रही हैं, जैसे वहाँ ओसिस क्यूब रोक रहा था, ये लेका वॉल्स हैं।
हाँ हाँ हाँ।
एक तरह से ये उसकी वोल्केनो से निकलती हैं।
ज्वालामुखी से निकाल के बहुत खतरनाक खेती कर रहे हो यार।
ये हाँ ज्वालामुखी का ज्वालामुखी का कोला है ये, उसको डाला है इसमें।
हाँ।
अब ये तैयार हो रहा है, कहते हैं इसमें से स्ट्रॉबेरी आएगी।
अरे
अब ये देखना ये एक्सपेरिमेंट स्टेज पे है।
ये यहाँ पे जितने सब हैं एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं और वहाँ पे जो है ये सब बिकेंगे मार्केट में।
ये देखेंगे, ये पूरा सीडलिंग तैयार हो रही है, जो नया हाइब्रिड Polyhouse बना रहे हैं उसकी पूरी सीडलिंग ये तैयार हो रही है।
हाँ। हाँ।
ये आपकी बेल पेपर की सीडलिंग है, जो पीली वाली शिमला मिर्च, लाल वाली शिमला मिर्च है।
ये क्या मिट्टी है?
ये कोकोपीट है, कोकोपीट जो गोला होता है ना अपना नारियल पानी जिससे पीते हैं, उसका जो वेस्ट होता है उसको भी अब हमने वो, वो करना शुरू कर दिया है।
कोकोपीट है। हाँ हाँ।
ये तमिलनाडु में होता है, अपने इंडिया में एक्सपोर्ट होता है बहुत भारी क्वालिटी में।
यार ये सब इतना हाई फाई जो वहाँ था वो ज्वालामुखी वाला वो हो गया ओ एस एस क्यू हो गया ये कोको बीट हो गया ये सब कहाँ से आता है भाई?
ये हो गई कोकोपीट हो गया। ये सब अभी तो इंडिया में ही सब तैयार होना शुरू हो गया।
हाँ।
ये अपनी
कहाँ ऑर्डर देते हो कहाँ से इंपोर्ट कराते हो ये सब?
ये कोयम्बटूर से आ रहा है ये कोकोपीट।
कोयम्बटूर से आ रहा है। तो वहाँ पे कुछ डीलर वीलर से बातचीत है या कुछ वेबसाइट ऑनलाइन ऑर्डर करते हो?
जी नहीं नहीं, डायरेक्ट इंडिया मार्ट के थ्रू हमने शुरू किया।
इंडिया मार्ट के थ्रू कांटेक्ट किया। और ये सब किसने बताया कि ये सब तुमको ये लगाना है कोको बीट है ये वो?
कॉन्टेक्ट ये सब वो हाइड्रोपोनिक्स ट्रेनिंग में का पार्ट है।
हाइड्रोपोनिक्स ट्रेनिंग का पार्ट है। कितना लंबा था वो कोर्स?
लगभग तीन महीने का कोर्स था वो, सिखा दिया।
तीन महीने के कोर्स में सिखा दिया?
फिर उसके बाद
तो उसमें तो थ्योरी सिखाई होगी प्रैक्टिकल?
प्रैक्टिकल के लिए फिर हमने लगाया अपना। बाकी तो जितना उसमें सीखे, बाकी मेन तो जब करते हैं एक्सपेरिमेंट तभी कुछ समझ में आता है।
हाँ।
बाकी जितना थियोरेटिकल नॉलेज से नहीं आता समझ में, जितना प्रैक्टिकल नॉलेज से चीज़ें समझ में आती।
और इसके लिए तो मैं कोई एग्रोनॉमिस्ट है जो सुपरवाइज कर रहे हैं।
एक एग्रोनॉमिस्ट हमारा है जो सुपरवाइज करता है, कहीं भी कुछ आया तो वो बताता है कि इसमें ये करना है, अब इसमें ये इसको चाहिए, इसको न्यूट्रिएंट्स बढ़ाना है, इसका न्यूट्रिएंट कम करना है, वो सब एग्रोनॉमिस्ट की गाइडेंस में चल रहा है।
अच्छा।
ये अपना पूरा कंट्रोल पैनल है जी।
ये कंट्रोल पैनल है।
जी, ये ऑटोमेटिकली सब कुछ कंट्रोल करता है। इसका भी पासवर्ड डाला था, वो पासवर्ड ये पूरा टच स्क्रीन है।
टच स्क्रीन है।
इसी से सब तापमान, ह्यूमिडिटी सब कुछ।
ये पूरी सब इससे ही कंट्रोल होता है कि कितनी टेम्परेचर सेटिंग करनी है एनएफटी की मोटर कितने टाइम पे चलनी है, आधा घंटा चलेगी, दो घंटे बंद रहेगी या फिर दो घंटे चलने के बाद आधा घंटे का टाइम लेगी।
हाँ ये लिखा भी तो है एनएफटी मोटर।
ये एनएफटी मोटर है, ये fan one, fan two, fan three, ये पैड जो पीछे अपना लगा हुआ है, ह्यूमिडिटी, एनएफटी, दो मोटर एनएफटी की है कि एक मोटर पूरे नहीं चला सकते ना हम रेगुलर, तो दो मोटर के एक को टाइम दिया दूसरे को, वो सब ये कंट्रोल करता है।
क्या था NFT? Nutrient fluid technique.
Nutrient field technique जी।
Nutrient field technique. चलिए हम दूसरे फार्म की तरफ चलते हैं जो बन रहा है एक और। अरे भाई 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 यहाँ पे आए तो एकदम हवा सी लगी।
जी इधर को जब पंखे हवा खींच रहे हैं तो बाहर से इधर से हवा आनी शुरू हो गई।
हाँ अंदर काफी उमस थी भाई।
हाँ।
ये क्या कमरा है एक और बीच में कमरा क्यों बनाया है, जगह खर्च कर दी।
इसको पेस्ट एकदम अंदर ना जा पाए किसी, जब कोई लड़का अंदर जा रहा है तो इसी टाइप से टनल टाइप बनाया हुआ है ये कि एक तरफ से जाके फिर दूसरे गेट से एंटर करेंगे हम,
हाँ। अच्छा, तो एक गेट जब तक बंद नहीं होगा तब तक दूसरा खुलेगा नहीं।
तो दूसरा गेट तब तक नहीं खुलेगा।
हाँ तो ये सब जो अपने यहाँ पे सब सब लोग काम कर रहे हैं, इनको क्या किसने कैसी ट्रेनिंग दी है?
ये मेरी ही गाइडेंस में सब लोग काम कर रहे हैं, बाकी सीखते तो सब अपने आप ही अपने आप ही हैं, जब कर रहे हैं तब सीख रहे हैं, उसके बाद ये सब कुछ हो रहा है। बाकी गाइडेंस एक लड़का हमारा बीएससी एग्रो कल्चर से है, बीएससी उसको एग्रीकल्चर से, वो अपने आप में भी काफ़ी कुछ चीज़ें जानता है, वो वो भी चीज़ें को जल्दी एब्जॉर्ब कर लेता है कि इसमें क्या दिक्कत आ रही है, क्या कर सकते हैं।
एग्रीकल्चर से। हाँ।
ये हो रहा है अपना कोकोपीट तैयार,
कोकोपीट, अच्छा वो जो वहाँ एक,
वो जो है इसमें पूरा कोकोपीट में ग्रो वैक्स में तैयार होगा। ये कोको चंक्स हैं, ये मोटा वाला है, इसको कोकोपीट में मिक्स करेंगे हम।
तो ये न- अच्छे नारियल कहाँ से मंगाया है ये?
ये पूरा तमिलनाडु कोयम्बटूर से ये फिर तैयार भी हमें करना पड़ता है।
यही आया है, पहले उसको मंगाते हैं फिर तैयार भी हम ही को करना पड़ता है।
ये पाँच किलो की एक ब्रिक तैयार होती है, उसको पानी में डाला और वो पिचहत्तर किलो में एक्सपेंड हो जाती है।
हाँ। हाँ। पचहत्तर किलो में एक्सपेंड हो जाती है, पानी भी एब्जॉर्ब कर लेती है।
हो जाती है हाँ, पानी एब्जॉर्ब करके फिर वो तैयार हो जाता है। ये पाँच किलो की एक रो ब्रिक लाना कोकोपीट की,
तो मिट्टी में क्यों नहीं कर लेते, मतलब जो शुरुआत में जो उसको सपोर्ट है जो उसका,
नहीं मिट्टी में फिर वो उसको नहीं कर सकते ना, न्यूट्रिएंट हमें पता नहीं लगेगा कि कितना डालना है कितना नहीं।
इसमें कोकोपीट में फायदा रहता है, ये फिक्स रहता है।
हमें तो बस एक, हाँ हमें तो एक मीडियम चाहिए जहाँ हम उसकी रूट्स को ग्रो कर सकें, तो वो कोकोपीट में अच्छे से ग्रो हो जाती हैं, जहाँ कुछ भी उसका अपनी एबिलिटी नहीं हो प्लांट को। इसमें सॉइल में भी इसलिए मिलाते हैं, इसकी वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी बहुत हाई है, तो वो, वो इसको जब लगा दिया तो इसमें वाटर एब्जॉर्ब बहुत टाइम के लिए रहता है, ये पूरा भीग जाता है अंदर तक, और ये फिर प्लांट को पूरा सपोर्ट देता है पानी की।
अच्छा। हम्म।
ये पूरा भीग जाएगा पानी में और ये पूरा नमी रहेगी इसमें। तो मेन इसका वो है कि वाटर एब्जॉर्प्शन बहुत हाई रहता है इसका कोकोपीट का।
अच्छा अच्छा ये है।
हाँ, ये ये रॉ कोकोपीट मतलब रॉ कोको चंक्स हैं ये।
ये क्या चीज़ है? यही ऑर्डर करके मंगाया तो यही डिलीवर कर दिया है।
ये ये डिलीवर कर दिया। इसको फिर पानी में उधर डालेंगे, वो उधर तैयार हो रहा है, पानी में डाल के वो एक्सपेंड हो गया। अब वो निकल के सूखेगा, तब फिर सूख के फिर ग्रो बैग्स में तैयार होगा।
हाँ। यार तो कीड़े वीड़े जो अपन उतना कंट्रोल कर रहे हैं तो इसके ज़रिए नहीं आ जाते होंगे?
नहीं जाते हैं इसको, अब ये निकलेगा, सूखेगा पूरा, फिर साफ होगा, फिर जाके उसमें तैयार रखा जाएगा।
हाँ। अच्छा।
इसके बाद भी इस पर एक है हाइड्रोजन पेरोक्साइड का फूड ग्रेड वाला स्प्रे होगा हाइड्रो, तो उससे जितना भी फंगस हो वो होती है वो सब हट जाती है।
हाँ। तो वो तो फिर पेस्टिसाइड जैसे ही नहीं हो गया?
नहीं नहीं, हाइड्रोजन पेरोक्साइड पेस्टिसाइड नहीं है, वो फूड ग्रेड होता है।
अच्छा।
मतलब नॉर्मली तो हम सब्जियां भी घर पे लाते हैं तो मैं तो एडवाइस करूंगा कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड से उसको एक बार धो लिया जाए पानी में, मतलब पाँच एम एल मिला दिया आपने एक लीटर में, तो वो पूरा जितना उस पर फंगस है वो सब साफ़ हो जाती है। हाइड्रोजन पेरोक्साइड पेस्टिसाइड नहीं है।
और उससे पेस्टिसाइड वगैरह भी साफ़ होता है क्या?
सब मतलब काफ़ी कुछ जो ऊपर से लगा हुआ लेयर है वो सब साफ़ हो जाती है हाइड्रोजन पेरोक्साइड से।
चलिए ये एक नई चीज़ पता चली। हाँ ये अपना दूसरा एक फार्म बन रहा है।
ये दूसरा फार्म बनना है, इसकी तरफ ये आएंगे।
क्या इसमें इसमें क्या इसमें उससे क्या अलग है?
इसमें जो है वाइन क्रॉप्स होंगी, वाइन क्रॉप्स जैसे आपका कैप्सिकम बेल पेपर हो गया, और ये आपकी टमाटो हो गए, चेरी टमाटो हो गए, ग्रेप टमाटो हो गए, ये सब चीज़ें इसमें होंगी क्योंकि वहाँ नहीं हो पाती उसमें एनएफटी चैनल्स में, तो ये ग्रो बैग्स में तैयार होंगी।
वाइन क्रॉप्स। हाँ। हम्म।
चलिए आइए अंदर ही चलते हैं।
हम्म। चलिए देख लेते हैं इसको अंदर।
ये अभी तैयार है।
इसमें वो सब पंखे और वो सब वाला सिस्टम नहीं है।
इसमें पंखे अंदर लगे हुए हैं, एयर सर्कुलेट होगी।
हाँ।
ये हाइब्रिड Polyhouse है,
हाँ। थोड़ा सा। हम्म।
इधर अभी ये काम चल रहा है। ये
तो इसमें ज़्यादा कुछ तो चाहिए नहीं इस मिट्टी के लिए कुछ जैसे ये मिट्टी है तो ये तो कुछ स्पेशल मिट्टी चाहिए नहीं है ना?
नहीं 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 नहीं, इसके ऊपर ये आ गया वीड मैट बिछ गई।
कौन सी mat?
Weed mat, weed mat जो को, कोई भी घास नहीं उगने देगी इसमें, बे, जो बिना मतलब की घास उग जाती है उसको रोक देती है ये वीड मैट।
हाँ।
ये वीड मैट के ऊपर ग्रो बैग्स रखे जाएंगे, जैसे उधर रखने शुरू हो गए ग्रो बैग्स
ग्रोवैक्स।
ये, और ये लगे हुए एयर सर्कुलेशन फैन, ये पूरे में एयर सर्कुलेट करेंगे अंदर।
यहाँ भी एनएफटी वाला मामला होगा।
नहीं, एनएफटी वाला मामला नहीं है यहाँ पर।
हाँ।
यहाँ पर ये एक टाइप से ये डीडब्ल्यूसी वाला काम है, वो डीडब्ल्यूसी डीप बकेट वाला, डच बकेट वाला, हाइड्रोपोनिक ही होगा ये भी।
मतलब उगेंगे हाइड्रोपोनिक ही होगा ये भी। हाँ।
ये हाइड्रोपोनिक्स एरो ड्रिपर के थ्रू इसमें न्यूट्रिएंट डाला जाएगा।
एरो ड्रिपर ये क्या होता है यार?
एरो ड्रिपर ये होता है जो न्यूट्री, अभी मैं आपको दिखाऊं, एक एरो ड्रिपर लेकर,
मतलब बता दो मैकेनिज्म क्या सिस्टम है उसका करता क्या है एरो ड्रिपर?
मतलब एक टाइप से ड्रिप ही है जिसमें फ्लो काफ़ी तेज होता है।
हाँ।
ये जो पाइप बिछ रहे हैं आप देख रहे हैं, इस पाइप में एक एरो ड्रिपर लगेगा और उसमें से पाइप निकलेगा और वो उसमें ग्रो बैग में जाएगा। जैसे ये ग्रो बैग रखे हुए हैं, ये मुख्य पाइपलाइन जा रही है।
ये मुख्य पाइपलाइन है ये जो छोटी छोटी इसमें एरो ड्रिपर लगाएँगे तो फिर उस ग्रो बैग में जाएगा उससे।
मैं आ जाओ इधर दिखा देते हैं।
ये ग्रो बैग्स रख गए, इसमें कोकोपीट मिक्स हो गया।
हम्म।
अब इसमें बस हमें एरो ड्रिपर लगाना है। एरो ड्रिपर से इसमें न्यूट्रिएंट डाल दिया जाएगा और वो न्यूट्रिएंट के बाद फिर इसमें प्लांट हो जाएगा, ट्रांसप्लांट।
हम्म।
और वो फिर ऊपर यहाँ पे ये तार जो देख रहे हैं ना, इसमें बनेंगे ये। ये एरो ड्रिपर है, ये एक एरो ड्रिपर चार में जाएगा। ये एरो ड्रिपर इस तरीके से इसमें लगा दिया जाता है।
हम्म।
अब इसमें पानी फ्लो चलता रहेगा अपना,
कहाँ से उस इस वाले उससे पाइप से आएगा?
जो मेन लाइन से, पाइप लाइन से ये एरो ड्रिपर चलता रहेगा।
हम्म। ठीक।
और ये पूरा फिर उसमें तैयार होगा, कहते हैं अपना बेल पे। इसमें ब्रोकली भी तैयार होगी अपनी, और ये बेबी कॉर्न, और ये बेल पेपर हो गए अपने।
हम्म।
बेल पेपर में दो वैरायटी हैं, ये एक रेड वाला और एक येलो वाला, ये दोनों चीज़ तैयार होंगी।
हम्म। हम्म।
Tomato, cherry tomato, grape tomato, ये सब चीज़ें इसमें तैयार होंगी वाइन क्रॉप्स वाली।
अच्छा एक बात बताओ, ये वाले जो फार्म्स हैं, जैसे वहाँ वाला देखा, ये वाला देखा, इसके लिए कुछ ज्योग्राफिकल मांग होती है या ये कहीं भी करे जा सकते हैं?
ये कहीं भी करे जा सकते हैं।
हाँ।
मेनली तो ये तो कहीं भी करे जा सकते हैं जहाँ आपको सॉइल से मतलब ही नहीं है। सॉइल से ऊपर कर रहे हैं तो बंजर ज़मीन में कर सकते हो आप।
हाँ।
जो बिल्कुल बंजर ज़मीन है जहाँ खेती नहीं हो रही, वहाँ आपने ये पूरा स्ट्रक्चर खड़ा करा और ग्रो बैग्स लगाए और यहाँ को खेती शुरू कर दी, और इसका आउटपुट बहुत अच्छा निकलता है।
आउटपुट मतलब क्वालिटी में तुम कह रहे
क्वालिटी में, हाँ, क्वालिटी में और यील्ड में, मतलब जो एक प्लांट की लगभग 10 किलो 12 किलो निकाल देता है कैप्सिकम, तो वो उसमें हाइड्रोपोनिक्स में काफ़ी अच्छी आती है इन कंपैरिजन टू सॉइल।
अच्छा। अच्छा एक बात बताओ, इसमें जैसे इस वाले में कितनी लागत आई है?
इस वाले में लगभग लगभग 40 लाख 45 लाख के करीब की लागत है।
तो मतलब सरकार से कोई मदद मिलती है क्या
इसमें 50% सब्सिडी गवर्नमेंट से मिलती है, उस वाले में नहीं है।
उस वाले में?
उसमें अभी तक कोई गाइडलाइन ही क्लियर नहीं है हाइड्रोपोनिक्स की कि किस तरीके से हाइड्रोपोनिक्स को किया जाए।
क्यों?
अभी ना एनएचएम को पता ना एनएचबी को पता, लोग एक दूसरे पर टाल देते हैं। अभी हाइड्रोपोनिक्स में कोई भी सब्सिडी कोशिश की, लेकिन किसी भी जब भी गया मैं, किसी को कोई आइडिया नहीं कि इसमें क्या प्रोसेस से सब्सिडी आपको मिलेगी।
कोशिश तो की होगी उसके लिए।
गवर्नमेंट की कोई गाइडलाइन उस पर अभी तक नहीं क्लियर है, इसमें कैसे रहेगा। ये भी अपना हाइब्रिड Polyhouse है, इसमें बताऊँ आपको खासियत क्या है। नॉर्मल Polyhouse से क्यों अलग है ये Polyhouse. इसकी हाइट नॉर्मली हमारी कितनी रहती है Polyhouse की? छः मीटर है, और इसकी हाइट कितनी है अपनी?
ये भाई साहब कौन है?
है इसकी साढ़े छः, इसकी आधे मीटर तो हाइट बढ़ाई है।
हम्म।
ये अपने कंस्ट्रक्शन वेंडर हैं, वेंडर के ही लड़के, मतलब वेंडर के यहाँ ये काम कर रहे हैं।
हम्म। हाँ।
इसकी हाइट बढ़ाई, हाइट बढ़ाने से थोड़ी गर्मी कम होती है, और जब ये पंखे चलेंगे तो पूरे में यह सर्कुलेट होगी अंदर से, और जब फॉगर चलेंगे, फॉगर और पंखे दोनों संग चलेंगे तो पानी का पूरे में वो होता रहेगा एक तरह से बारिश टाइप।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और फिर उसके बाद में इसमें वो जैसे आपने उधर पेड़ देखा था ना, इसमें भी प, प, इधर जाली पे ड्रिपर लगा दिया गया और ड्रिपर से वो जाली थोड़ी भीगी रहेगी और भीगी रहेगी तब उसमें से हवा पास होगी तो वो ठंडी हवा ही अंदर आएगी।
हम्म। हम्म। काफ़ी हाइब्रिड कर दिया। अच्छा एक बात बताओ, उस वाले में सब्सिडी नहीं मिली, इस वाले में मिल गई, ऐसा क्यों?
तो उस वाले में मतलब हाईटेक वाले में वो क्लियर नहीं है अभी तक गाइडलाइंस के कारण।
गाइडलाइंस के कारण ऐसा है।
इसमें क्लियर है कि ये नॉर्मल वेंटिलेटेड Polyhouse बनाया है आपने, बस उसको थोड़ा सा स्ट्रक्चर में चेंज किया है तो इसमें मिल जाएगी पॉली।
हाँ।
मतलब फाइल लगाई है, अभी सब्सिडी मिली नहीं है क्योंकि अभी तो अंडर कंस्ट्रक्शन है, इसलिए अभी पता नहीं, कह नहीं सकते मिलेगी या नहीं मिलेगी, फाइल लगा दी है।
हाँ। और एक और जो बता रहे थे वीडियो शुरू होने से पहले कि पर स्क्वायर मीटर का क्या रहता है सब्सिडी का,
जी। जी जी, तो इसमें सब्सिडी का आपने क्या रेट पे तय किया है उससे मतलब नहीं है। गवर्नमेंट की वो एक पर वो है कि नौ सौ पचास रुपये, मतलब एक अमाउंट है, मुझे ध्यान नहीं, शायद नौ सौ पचास रुपये स्क्वायर मीटर का इनका वो है कि नौ सौ पचास रुपये स्क्वायर मीटर के हिसाब से ही कैलकुलेशन होगी Polyhouse की, जो कंस्ट्रक्शन वो है,
और इससे ज़्यादा खर्चा आया पर स्क्वायर मीटर तो?
तो वो आपका अपना लगा हुआ है। और इससे कम आया तो फिर वो कम वाला वो होगा, जिस हिसाब से आपकी इनवॉइस है वो तो मैक्सिमम आपको नौ सौ पचास देंगे, नौ सौ पचास से कम है तो कम दे देंगे, ज़्यादा नहीं देंगे।
तो आपको तो अंदाज़ा है कितना खर्चा आया होगा पर स्क्वायर मीटर पिछले वाले में?
पर स्क्वायर मीटर इसमें लगभग लगभग बारह सौ से तेरह सौ रुपये स्क्वायर मीटर का खर्चा आया, नौ सौ पचासी देगी।
तो गवर्नमेंट आपको नौ सौ पचास ही देगी।
तो वो लगभग फिफ्टी परसेंट बैठ नहीं पाता है, गवर्नमेंट फिफ्टी परसेंट बोलती है, लेकिन इसमें फिफ्टी परसेंट बैठ नहीं पाएगा।
अच्छा, एक और आखिरी बात और बता दीजिए, जैसे आपके पास तो कैपिटल थी, परिवार से थोड़ी मदद मिल गई, आपके भैया भी थे इतने समर्थ है ना, तो ये आपका हो गया।
जी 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 जी
कोई जो इस वीडियो को देख रहा होगा जिसके पास इतना सामर्थ्य नहीं है, आर्थिक रूप से मदद नहीं मिलती है, जैसे मेरे एक भैया है, मैं तुम्हें बताऊं, आशीष भैया, तो वो बहुत नई नई चीज़ें करना चाहते हैं खेती में, लेकिन घर वाले वही हैं कि जो ट्रेडिशनल मेथड से उन्हीं से स्टिक करो।
जी जी जी।
तो आ, कोई एक ऐसा आदमी कैसे घर वालों को कन्विंस करके या खुद से कैसे कर सकता है?
अब इसका तो बाकी तो बैंक भी लोन मिल जाता है, इसमें बैंक लोन भी मिल जाता है। आपकी वो प्रोजेक्ट रिपोर्ट, आपने डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट अपनी बनाई कि ये आउटपुट रहेगा, इतने टाइम में इसका रिटर्न आ जाएगा, तो बैंक आपको लोन इजीली प्रोवाइड करा देता है।
शुरुआत से स्टेप्स बताओ, जैसे शुरुआत, जैसे आपने कोर्स किया पहले, हैं, पहले आपने पता किया ये ये चीज़ें की जा सकती हैं, फिर आपने कोर्स किया, ये किया, मतलब ऐसे स्टेप्स बताइए एक एक करके।
जी जी जी। हम्म। सबसे पहले तो वही है, आपको थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए कि आपको एग्रीकल्चर फील्ड में जा रहे हैं तो थोड़ी नॉलेज चाहिए। फिर आपने कोर्स किया, कोर्स के बाद फिर देखा, कहते हैं कि किस तरीके से इसका अपनी पूरी रिपोर्ट बनाई कि मुझे मार्केट सबसे मेन है कि आपका टारगेटेड कस्टमर क्या रहेगा, आपको उसको बेचना कहाँ है, आपको मंडी में बेचना है, डायरेक्ट कस्टमर को बेचना है या फिर किसी होटल वाले को बेचना है, वो देखना है आपको।
हम्म,
वो भी एक सबसे क्रिटिकल पॉइंट होता है इसको सेल बेचना, आप किस रेट पे बेच रहे हो। जब तक आपको आज इसकी कॉस्ट जब इतनी लगाई है तो आपको उसकी को, मतलब वैल्यू भी चाहिए कि रेट इसका हाई रहना चाहिए।
हम्म, हम्म,
तो वो रेट हाई के लिए आपको कस्टमर चाहिए होगा कि कौन कस्टमर इसको खरीद सकता है।
वो टारगेटेड कस्टमर पे आपको रिसर्च करनी होगी कि आपको सेल कहाँ करनी है इसकी।
तो सेल्स वाला एक बंदा चाहिए जो आपके वो भाई साहब हैं।
सेल्स वाला एक बंदा चाहिए। भाई साहब हैं, भाई साहब इस चीज़ में एक्सपर्ट आदमी है, तो उन्होंने काफ़ी जल्दी इसको हमारे को तैयार करा दिया सेल्स में कि हम आज एक्सपेंड पोजीशन पे आ गए कि आज इसको एक्सपेंड करना पड़ रहा है, कि उसका आउटपुट नहीं उसको मीट कर पा रहे, जितनी डिमांड है उतनी सप्लाई नहीं हो पा रही हमारी, तो उसको एक्सपेंड करना शुरू किया है अब हमने। बाकी अब आगे और एक्सपेंड हाईटेक वाले को करेंगे। तो इसी तरीके से फिर उसके बाद आपको मेन है कैपिटल।
हम्म।
कैपिटल इसमें काफ़ी इन्वेस्ट होती है। कैपिटल का आपको अरेंजमेंट करना है, कहाँ से करना है, बैंक से करना है या आपके सेल्फ कैपिटल है या आप इन्वेस्टर्स ला रहे हो अपनी टीम, वो दिखा के पूरी रिपोर्ट।
कैपिटल मतलब इसमें जो लागत लगेगी, पैसा खर्च होगा ये सब चीज़ों में।
लागत लगेगी, बिल्कुल बिल्कुल।
तो कुछ बैंक लोन स्कीम्स वगैरह हैं क्या इस तरह की चीज़ों के लिए?
नहीं, अभी मेनली कोई ऐसे स्कीम नहीं है। मैंने बाकी ज़्यादा जानकारी भी नहीं ली क्योंकि मुझे अपनी कैपिटल लगानी थी। बाकी मैं एक बार बैंक में गया था तो वो ज़्यादा जब तक उनको नॉलेज नहीं, उनको पता नहीं कि कब तक रिटर्न मिलेगा, तब तक वो लोन आपको नहीं प्रोवाइड कराएंगे। तो उसमें पहले आपको रिटर्न का दिखाना पड़ेगा क्या है, या फिर आप कोलेटरल सिक्योरिटी दो आप बैंक को, कोलेटरल पे आपको लोन प्रोवाइड हो जाएगा ईजीली। वैसे लोन प्रोवाइड मिलेगा नहीं इस पर आपको, नॉर्मल Polyhouse पे तो मिल जाते हैं, लेकिन ये हाइड्रोपोनिक्स वालों को जब तक इसको आगे नहीं बढ़ेगा तब तक नहीं हो पाएगा। चीज़ों को वो बैंक वाले जब तक नहीं समझेंगे तब तक लोन शायद ना मिले। लेकिन अब जितना इसको भी हाइड्रोपोनिक्स डेली दिन प्रतिदिन बढ़ ही रहा है, बहुत बढ़ रहा है।
हम्म।
अभी यूपी का तो अपना शायद इधर नॉन एनसीआर रीजन को छोड़कर सबसे बड़ा Polyhouse हाइड्रोपोनिक्स में अपना है।
नोएडा तरफ होंगे कुछ?
नोएडा तरफ एक दो Polyhouse हैं हाइड्रोपोनिक्स में, वो बड़े हैं, बहुत ज़्यादा बड़े नहीं।
तो वो बड़े होंगे। तो ये भी है ना कि यार अब जैसे इसकी जो ऑडियंस है या इसके जो खरीदार हैं वो तो वहीं पे रहते हैं, मेट्रो सिटीज़ में ही रहते हैं, तो उसी लोकेलिटी में इसको स्टैब्लिश करना सही भी रहेगा।
और जी वो भाई बिल्कुल नहीं सही रहेगा, लेकिन फिर वहाँ लैंड की जो कॉस्ट आती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है नोएडा में। इधर लैंड काफ़ी सस्ती मिल जाती है रिमोट लोकेशंस पे।
अब मान लो कोई जबलपुर में करे, जबलपुर मध्य प्रदेश में है, तो वहाँ से पॉसिबल नहीं होगा, फिर यहाँ डिलीवर कैसे करेंगे?
जी। नहीं, वहाँ से नहीं पॉसिबल होगा क्योंकि वो डिलीवरी में ही बहुत ज़्यादा आपका ट्रांसपोर्टेशन शिपिंग में बहुत ज़्यादा खर्चा आ जाएगा और वो क्वालिटी भी आप मेंटेन नहीं कर पाओगे क्योंकि एक दो दिन, एक दिन तो कम से कम लग ही जाएगा आने में वहाँ से।
हम्म। हम्म।
हार्वेस्ट के एक दिन आपका शिपिंग में गया, फिर आपने उसको एक दिन डिलीवर में लगाया, दो दिन ख़राब हो गए आपके।
यहाँ से कितना दूर होगा दिल्ली? दो सौ ढाई सौ किलोमीटर होगा?
नहीं नहीं, यहाँ से नोएडा कहते हैं 150 किलोमीटर है।
एक सौ पचास किलोमीटर।
डेली सुबह को एक गाड़ी निकलती है, नोएडा जाती है।
अच्छा, ती, तीन घंटे में पहुँच जाती होगी।
वो पूरा वो जो हाँ, तीन घंटे में यहाँ से नोएडा पहुँच जाती है।
और
और और मान लीजिए वीडियो ख़त्म करने से पहले ये बता दीजिए, किसी को और जानकारी इकट्ठी करनी हो, थोड़ा डिटेल में जानना हो इसके बारे में, तो कहाँ से आपने कैसे जाना?
अ, बाकी तो इसके ऑनलाइन कोर्सेज हैं, वो भी पूरा इसको प्रोवाइड करते हैं सारा मटेरियल।
ऐसे गूगल पे सर्च करेंगे हाइड्रोपोनिक्स ऑनलाइन कोर्सेज।
हाइड्रोपोनिक, हाँ, hydroponic master class, hydroponic master class से एक वो है जो ऑनलाइन कोर्स आपको प्रोवाइड करा रहा है, जहां आपको पूरा सब कुछ समझा दिया जाएगा कि किस तरीके से आपको ग्रो करना, कैसे आपको इसमें सीडलिंग करनी है, किस तरीके से इसको जर्मिनेट करना है, फिर उसको कितनी लाइट चाहिए, वो सब चीज़ वहाँ आपको सिखा दी जाएगी।
हाँ। हम्म।
इस बस बस बस।
चलिए, और कुछ कहना चाह रहे हैं? ये प्रखर थे जिन्होंने अपना Hydroponic farm शुरू किया है अपने भाई के साथ मिलके, चंदन जी नाम है उनका।
चंदन,
तो ये एक हमने Hydroponic farm देखा संभल में। जब हम लोग हालचाल यात्रा पे निकले हैं तो हमारी कोशिश है कि ना सिर्फ जो पॉलिटिकल और इस तरह की बातचीत है, बल्कि और दूसरे तरह की जो इनोवेटिव चीज़ें लोग कर रहे हैं या जो थोड़ा सा हटके है, इसमें और लोग इन्वॉल्व हैं और जो जानना आपके लिए हितकारी हो सकता है, वो भी आपको दिखाते हैं। मैं Ayush हूँ, कैमरे के पीछे Jerry है और ये एक Hydroponic farm है जो नया बन रहा है, ओनली हाइड्रोपोनिक्स।
only hydroponics, only hydroponics.
चलिए, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।